हेलो दोस्तों sk medical चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आया हूँ टैबलेट diclowin plus। यह पुराने ज़माने से चली आ रही गोली है। इसको हरे पत्ते वाली गोली के नाम से जाना जाता है। कंटेंट की बात करें, इसमें डाइक्लोफेनेक सोडियम 50 एमजी होता है और पैरासिटामोल 325 एमजी होता है। यूज़ की बात करें अपन diclowin plus एक पेन किलर मेडिसिन है। इसका उपयोग मांसपेशियों में दर्द, पीठ में दर्द, दांत में दर्द, सिर में दर्द, कान व गले में दर्द, बुखार से राहत देने के लिए किया जाता है। और इसका उपयोग रूमेटॉइड आर्थराइटिस, स्पॉन्डिलाइटिस व ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थिति में दर्द व सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। डोज की बात करें अपन diclowin plus की डोज मरीज की हाइट, वेट और एज पर डिपेंड करती है। नॉर्मली एक टैबलेट खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं। मैक्सिमम डोज इसकी होती है जो प्रत्येक चार घंटे से अपन ले सकते हैं। बचाव की बात करें अपन, जिस मरीज को diclowin plus से एलर्जी है तो उसे नहीं खानी चाहिए। diclowin plus tablet को डॉक्टर की सलाह पर ही लेना चाहिए। प्राइस की बात करें तो अपन यह दस टैबलेट का पत्ता बाईस रुपये का मार्केट में मिल जाएगा। यह इजीली और सस्ती मेडिसिन है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें अपन diclowin plus को से कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे घबराहट होना, बेचैनी होना, जी मचलाना, उल्टी होना, पेट में दर्द होना, सीने में जलन, दस्त और भूख में कमी होना आदि सब हो सकते हैं। इसका ज़्यादा मात्रा में सेवन करने से सीरियस लीवर डैमेज हो सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। हेल्थ से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।